खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाएगे और एबिपी न्यूस को सब्सक्राइब कीज़ें जो सेंट्रल गवर्मेंट यानि इस्टेट गवर्मेंट में नौकरी कर रहा हो और उससे डिस्मिस हुआ हो और उस डिस्मिसल की तारीक पांस साल के अंदर की हो यानि पांस साल खतम नहीं हुए हो ऐसे सभी केसिज में सेक्शन 9 अप रिप्रेजेंटेशन अप पीपल एक और सेक्शन 33 का सब क्लॉस 3 इन दौनों में ये बाद्ध है यानि कंपलसरी है कि वो कैंडिडेट अपने नौमिनेशन पेपर के साथ में एक सर्टिफिकेट लाएगा प्रिस्काइब फॉर्मेट मे जो Election Commission of India देगा कि इस पर्षेन जो आग्यक्ती हैं, He has not been dismissed because of the disloyalty to the nation and corruption, तो ये दोनों cases में अगर कोई नहीं भी है और dismissal भी है, तो भी IS fact का कि He has not been dismissed because of the disloyality to the state and corruption, इज दोनों ही cases में certificate लाना जरूर ही है तो पांस साल के अंदर में जो भी सरकारी आदमी अगर कोई dismiss होता है तो वो dismissal, corruption और disloyalty to the state की वज़ा से नहीं है या है इन दोनों ही cases में एक certificate election commission से आता है हमने मौका भी दिया कल आज 11 वज़े तक का defer करके लेकिन 11 वज़े तक कोई इस तरीके का certificate नहीं आया और उसी के अधार पर और जो provisions है उनके अधार पर एक long speaking order पूरा सुनवाई के बाद जो objection आये थे उनकी सुनवाई के बाद सबको समयत करते हुए जो श्री तेज बादर है उनका नामांकर ने रस्त किया गया है सर किनकोर certificate कहां से लाना था PSF से चुनावायों से अधार आप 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 ब्लीज और पढ़ लिजे उसमें सारी चीजें हैं कि कब दाखिल करना होता है या कितना टाइम देना होता है ठीक है ना जो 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 भी स्कूरूटनी है वी स्कूरूटनी मैक्सिमम नेक्स डे 11 क्लॉक टक डेफर्ट की जा सकती जो कि हमने मैक्सिमम टाइम दिया तो जो कहते है इग्नॉरेंस इस नो एक्स्क्यूज इन दा आई अफ लो तो कोई भी कैंडिट जो डिस्मिसल हुआ है पिछले पांस साल में उसको अपने साथ वो सर्टिफिकेट एलेक्शन कमिशन अव इंडिया से इस्यू कराके लाना होगा एलेक्शन कमिशन अव इंडिया में एप्लाई करना होता है आप डिटेल्ड जो ओर्डर है उसके डिटेल्ड सारे प्रावीजन निहित की गए सारे बात ने लिखे गई है